हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो में एक गद्यांश लिया है और एक पद्यांश लिया है, तो इससे संबंधित जो भी प्रश्न हैं उनको सॉल्व करेंगे। तो चलिए पहला प्रश्न पढ़ लेते हैं। लिखा है, विशेषण विशेष्य का उदाहरण नहीं है। तो पहला जो प्रश्न है ये व्याकरण से है। तो चलिए इसमें विशेषण विशेष्य जो नहीं है उसे ढूंढते हैं। तो सबसे पहले तो ये जानना आवश्यक है कि विशेषण और विशेष्य होता क्या है। तो विशेषण वह शब्द होता है जो विशेष की विशेषता बताता है, विशेष की विशेषता बताता है विशेषण। अब विशेष क्या होता है? तो विशेष वह शब्द होता है जिसके बारे में बात की जा रही होती है। तो इस प्रश्न में विशेषण विशेष का उदाहरण नहीं है पूछा गया है। रूपात्मक परिवर्तन ये विशेषण विशेष का उदाहरण है। अंधेरे युग ये भी है, आध्यात्मिक दुनिया ये भी है, लेकिन मानव अस्तित्व विशेषण विशेष का उदाहरण नहीं है। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न क्या है? उन्नति प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि मनुष्य। अब गद्यांश को पढ़ना पड़ेगा, तो चलिए पढ़ लेते हैं। लिखा है, इच्छा से प्रेरित होकर लोग उन्नति के मार्ग पर चलने लगते हैं। अपनी यात्रा के आरंभ में वे अपनी प्रगति में बाधा डालने वाली सैकड़ों व्यक्तिगत और सामाजिक खामियों का पता लगाते हैं। उन आदि मानवों ने सुख प्राप्त करने की अपनी सहज इच्छा से प्रेरित होकर भी इन खामियों के खिलाफ संघर्ष किया। हालांकि प्रगति प्राप्त करने के लिए कोई व्यवस्थित तरीका उपलब्ध न होने के कारण वे बहुत कमजोर थे। तो पहले पैराग्राफ से क्या पता चल रहा है कि इच्छा से प्रेरित होकर लोग उन्नति के मार्ग पर चलने लगे। अपनी यात्रा के आरंभ में वे अपनी प्रगति में बाधा डालने वाली सैकड़ों व्यक्तिगत और सामाजिक खामियों का पता लगाते हैं। तो उन्नति प्राप्त करने के लिए आवश्यक है कि मनुष्य क्या करे, अपनी कमियों को जान ले। दूसरा विकल्प इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, गद्यांश के आधार पर कहा जा सकता है कि पहला विकल्प है परिवर्तन महत्वपूर्ण नहीं होते, दूसरा है परिवर्तन मानव जीवन का सत्य है, परिवर्तन अपरिपक्वता को दर्शाते हैं, और चौथा है परिवर्तन तीव्र गति से होते हैं। अब पढ़ लेते हैं गद्यांश को। तो पहला पैराग्राफ तो अभी पढ़ लिया था, यहाँ से पढ़ेंगे।
लिखा है, मानव अस्तित्व त्रिपक्षीय है, भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक। अपनी यात्रा के प्रारंभिक चरण में सुदूर अतीत के अंधेरे युग में मानव ने अकेले भौतिक और मानसिक क्षेत्रों में प्रगति की। मानव संरचना में रूपात्मक परिवर्तन अब भी हो रहे हैं और भविष्य में भी होते रहेंगे। तो गद्यांश के आधार पर क्या कहा जा सकता है कि परिवर्तन जो है मानव जीवन का सत्य है, क्योंकि ये पहले भी हो रहे थे और भविष्य में भी होते रहेंगे, ये कहा गया है। तो ये क्या है? परिवर्तन मानव जीवन का सत्य है। दूसरा विकल्प इस प्रश्न में सही है। अगला प्रश्न क्या दिया गया है? लिखा है, अध्यात्म शब्द में एक प्रत्यय लगाने पर शब्द बनेगा। पहला विकल्प है आध्यात्मिक, दूसरा है आध्यात्मिक, तीसरा है आध्यात्मिक और चौथा है आध्यात्मिक। तो अध्यात्म में एक प्रत्यय लगाने से आध्यात्मिक शब्द बनेगा। तीसरा विकल्प इसमें सही है। तीसरा विकल्प सही होगा आध्यात्मिक। अगला प्रश्न क्या दिया गया है? मानव शब्द में किस प्रत्यय और उपसर्ग का प्रयोग संभव है? तो मानव शब्द में कौन-कौन से उपसर्ग और प्रत्यय लग सकते हैं, ये पूछा जा रहा है। तो मानव शब्द में ई प्रत्यय लगेगा और आ उपसर्ग लगेगा। तो ई प्रत्यय लगाने से क्या बन जाएगा? मानवीय, और आ उपसर्ग लगाने से अमानव। तो दो शब्द ये बनेंगे, पहला विकल्प इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, मानव के कौन से तीन पक्ष हैं? तो अभी गद्यांश में पढ़ा था, लिखा है मानव अस्तित्व त्रिपक्षीय है। कौन कौन से हैं? भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक। तो भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक, चौथा विकल्प इसमें सही होगा। चौथा विकल्प इसमें सही होगा। अगला प्रश्न दिया गया है, लिखा है आदिमानव ने फिल करना है क्षेत्र में प्रगति की, परंतु क्षेत्र में प्रगति नहीं कर सका। चलिए गद्यांश पर चलते हैं।
तो ये जो दूसरा पैराग्राफ है, इसको जब पढ़ेंगे तो लिखा है, अपनी यात्रा के प्रारंभिक चरण में सुदूर अतीत के अंधेरे युग में मानव ने अकेले भौतिक और मानसिक क्षेत्रों में प्रगति की। तो पहले तो भरा जाएगा भौतिक, आगे पढ़ते हैं। मानव संरचना में रूपात्मक परिवर्तन अब भी हो रहे हैं और भविष्य में भी होंगे। मनुष्य भविष्य में उल्लेखनीय परिवर्तनों से गुजरेगा जो आज के लोगों के लिए लगभग अपरिचित होंगे। हम यह नहीं कह सकते कि उन आरंभिक मनुष्यों ने वास्तव में कोई महत्वपूर्ण आध्यात्मिक प्रगति की थी। तो दूसरे में भरेंगे आध्यात्मिक। चलिए प्रश्न पर चलते हैं। तो पहले भरेंगे भौतिक यहाँ पर और यहाँ भरेंगे आध्यात्मिक। तीसरा विकल्प इसमें सही होगा, भौतिक और आध्यात्मिक। तो आदि मानव ने भौतिक क्षेत्र में प्रगति की, परंतु आध्यात्मिक क्षेत्र में प्रगति नहीं कर सका। अगला प्रश्न है, उल्लेखनीय परिवर्तन से तात्पर्य है। तो उल्लेखनीय परिवर्तन से तात्पर्य आप बिना गद्यांश पढ़े भी इस प्रश्न का उत्तर बता सकते हैं। पहला विकल्प है बड़े बड़े परिवर्तन, दूसरा है महत्वपूर्ण परिवर्तन, तीसरा है पुस्तकों में उल्लिखित परिवर्तन और चौथा है पुरस्कृत परिवर्तन। तो महत्वपूर्ण परिवर्तन होते हैं उल्लेखनीय परिवर्तन से तात्पर्य। दूसरा विकल्प इसमें सही होगा। उल्लेखनीय परिवर्तन से क्या तात्पर्य है? महत्वपूर्ण परिवर्तन। अगला प्रश्न दिया गया है, प्रगति प्राप्त करने का व्यवस्थित तरीका किसके पास नहीं था? पहला है सभी मनुष्यों के पास, दूसरा है सभी अज्ञानी मानवों के पास, तीसरा है सभी अव्यवस्थित आदि मानवों के पास और चौथा है आदि मानवों के। कट गया है शीस पर ये शीस झुका नहीं, राही उसी नाम का जो राह में रुका नहीं। एक दिन प्रकाश होता कितना भी अंधकार हो, सत्य की विजय सदा असत्य की हार हो। सच्चाई साथ में रहे कैसा भी अपना अंत हो, सत्य की विजय सदा असत्य की हार हो। तो प्रश्न दिया गया है, कविता में पर सर्वाधिक बल दिया गया है। पहला विकल्प है प्रकाश, दूसरा है अंधकार, तीसरा है सत्य और चौथा है राह। तो कविता में बल दिया गया है सत्य पर। लिखा है सत्य की विजय सदा असत्य की हार हो, तो सत्य पर बल दिया गया है। तीसरा विकल्प इसमें सही है।
अगला प्रश्न है, अंधकार का प्रतीक नहीं है। अंधकार का प्रतीक नहीं है। पहला विकल्प है बुराई, दूसरा है निराशा, तीसरा है चुनौतियां और लिखा है कविता के अनुसार राही की विशेषता है। तो कविता के अनुसार राही की विशेषता क्या बताई गई है? राही उसी का नाम है जो राह में रुका नहीं। तो पहले विकल्प में लिखा है कविता के अनुसार राही की विशेषता है, पहला विकल्प है हर तरह से काम निकालना, दूसरा है हर तरह के मार्ग पर चलते रहना, तीसरा है हर परिस्थिति में विजयी रहना और चौथा है हर परिस्थिति में कार्यरत रहना। तो हर परिस्थिति में कार्यरत रहना चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न क्या दिया गया है? कविता के अनुसार किसी भी स्थिति में, तो लिख, क्या लिखा है कि कविता के अनुसार किसी भी स्थिति में, तो यहाँ लिखा है कट गया है शीश पर ये शीश है झुका नहीं, यानी कि स्वाभिमान बना रहा है। शीश कट गया लेकिन शीश को झुकने नहीं दिया, तो इसमें क्या होगा उत्तर? स्वाभिमान बना रहना चाहिए। अगला प्रश्न क्या है? समूह से भिन्न शब्द युग्म है। पहला विकल्प है हार विहार, दूसरा है सत्य असत्य, तीसरा है जय पराजय और चौथा है प्रकाश अंधकार। तो ये तीनों आप देख सकते हैं विलोम लिखे हुए हैं, सत्य का असत्य, जय का पराजय, प्रकाश का अंधकार, लेकिन ये भिन्न है हार का विहार। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न दिया गया है, इस कविता का मुख्य स्वर है। पहला विकल्प है तमस, दूसरा है ओज, तीसरा है श्रृंगार और चौथा है देशभक्ति। तो कविता का मुख्य स्वर है ओज, दूसरा विकल्प इसमें सही है। तो गद्यांश और पद्यांश से जो भी प्रश्न पूछे गए थे उनको हल करवा दिया है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।